नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीष और आप देख रहे हैं E-LITT ManishsirkiclassesS। दोस्तों, आज हम मोहन राकेश के लिखे नाटक Halfway House यानी कि Adhe Adhure के इंपॉर्टेंट करेक्टर्स की बात करेंगे। करेक्टर्स पर आने से पहले थोड़ा इस नाटक के राइटर यानी कि मोहन राकेश के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। Mohan Rakesh was born on 8th Jan 1925 and died on 3rd December 1972. He is one of the pioneers of the Nai Kahani literary movement. Nai Kahani literary movement की शुरुआत करने वालों में मोहन राकेश का नाम भी आता है दोस्तों। और उनके द्वारा लिखा गया फर्स्ट मॉडर्न हिंदी प्ले आषाढ़ का एक दिन था, जो कि 1958 में पब्लिश हुआ था। मोहन राकेश ने कई जॉनराज का प्रयोग करते हुए लिखा है। He wrote novels, short stories, travelogues, memoirs and dramas. 1960s की अर्बन मिडिल क्लास लाइफ को उन्होंने अपने वर्क Adhe Adhure में बहुत अच्छे से दिखाया है दोस्तों। मोहन राकेश को 1968 में संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Here is the list of Mohan Rakesh's popular works. Novels में उन्होंने अंधेरे बंद कमरे, ना आने वाला कल और अंतराल जैसे वर्क लिखे हैं। और उनके फेमस प्लेज रहे हैं Adhe Adhure, लहरों के राजहंस, आषाढ़ का एक दिन। राइटर के बारे में इतना सब जान लेने के बाद अब हम Adhe Adhure नाटक के करेक्टर्स की बात करेंगे दोस्तों। नाटक के बिल्कुल स्टार्टिंग में ही हमें the man in black suit से इंट्रोड्यूस कराया जाता है दोस्तों। He is in fact the artist of the prologue of the play. वो आर्टिस्ट का रोल तो निभा ही रहा है, साथ-साथ वो अपने कपड़े और अपने रूप को बदलकर आगे चार और भूमिकाएं निभाने वाला है दोस्तों। वो भूमिकाएं निभाएगा महेंद्र नाथ की, सिंघानिया की, जगमोहन की, जुनेजा की। Mahendra Nath will be man 1, Singhania man 2, Jagmohan man 3 और जुनेजा मैन 4। तो टोटल मिलाकर the man in black suit 5 roles को परफॉर्म करेगा दोस्तों। इनमें महेंद्र नाथ सावित्री का हस्बैंड है, सिंघानिया सावित्री का बॉस है, जगमोहन सावित्री का ओल्ड इंटीमेट फ्रेंड है और जुनेजा महेंद्र नाथ का पार्टनर है। इसके अलावा हमें महेंद्र नाथ और सावित्री के 3 बच्चों से भी मिलाया जाता है दोस्तों, और उनके नाम है अशोक, बिन्नी, किन्नी।
अशोक, महेंद्रनाथ और सावित्री की सबसे बड़ी संतान है। उसके बाद नंबर आता है बिन्नी का, जो कि बड़ी बेटी है, और फिर किन्नी, जो कि महेंद्रनाथ और सावित्री की छोटी बेटी है दोस्तों। आइए अब इन करेक्टर्स के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। The man in black suit, नाटक के प्रोलॉग का स्पीकर काले सूट वाला व्यक्ति है दोस्तों। उसका चेहरा अंधेरे में छिपा हुआ है और वो अपने हाथ में सिगार लिए हुए है। वो ऑडियंस को बताता है कि वो एक अनिश्चित नाटक का अनिश्चित करेक्टर है। Next important character is Savitri. Act first opens with 40 years old Savitri, जो कि लिविंग रूम में प्रवेश कर रही है। सावित्री एक वर्किंग वुमेन है। वो सुबह से शाम तक ऑफिस में हार्ड वर्क करती हैं, लेकिन लौटने पर कोई उसे चाय भी नहीं पूछता। सावित्री इस घर की इकलौती पैसा कमाने वाली है दोस्तों। उसका पति महेंद्रनाथ और जवान लड़का अशोक घर में खाली बैठे रहते हैं। सावित्री का मैरिज से पहले एक बॉयफ्रेंड भी रहा है जिसका नाम जगमोहन है और आज भी वो अपने पुराने क्लोज फ्रेंड जगमोहन को मिस किया करती है दोस्तों। नाटक के अंतिम भाग में वो सब कुछ छोड़कर भाग जाने का प्लान बनाती है, लेकिन ऐसा कर नहीं पाती है। महेंद्रनाथ 49-50 इयर्स ओल्ड का एक बेरोजगार व्यक्ति है। उसने जुनेजा के साथ मिलकर पैसा इन्वेस्ट किया था, लेकिन उसमें भी उसे लॉस ही झेलना पड़ा था। पहले उसने प्रेस पर और फिर फैक्ट्री पर पैसा इन्वेस्ट किया था, लेकिन सब बेकार ही गया था दोस्तों। महेंद्रनाथ के हाथ में एक अखबार है। अखबार हाथ में लिए हुए ही वो अपनी पत्नी सावित्री के साथ आर्ग्यूमेंट करता रहता है और जगमोहन के बारे में बात करके वो सावित्री को चिढ़ाने की कोशिश भी करता है दोस्तों। वो कहता है कि जगमोहन से उसकी आज ही मुलाकात हुई है। वो उसे दिल्ली के कनॉट प्लेस में मिला था और कह रहा था कि जल्द ही तुम्हारे घर तुमसे और तुम्हारी पत्नी सावित्री से मिलने आएगा। महेंद्रनाथ के बाद अब हम सिंघानिया से मिलते हैं दोस्तों। सिंघानिया सावित्री का बॉस है। वह सावित्री के घर तीसरी बार आ रहा है। सावित्री उसके घर आने पर प्राउड फील कर रही है और कह रही है कि लोग चिढ़ते हैं कि सिंघानिया साहब मेरे घर आते हैं। सावित्री ने सिंघानिया को घर पर इसलिए इनवाइट किया है दोस्तों ताकि वो उनके माध्यम से अपने लड़के अशोक की कहीं जॉब लगा सके। Next character is Jagmohan. Old intimate friend of Savitri है जगमोहन। उसका हाल ही में दिल्ली ट्रांसफर हुआ है। जगमोहन महेंद्रनाथ से कॉनॉट प्लेस में मिलता है।
जगमोहन एक्ट टू में सावित्री के पास आता है और सावित्री और जगमोहन एक दूसरे को पेट नेम्स से बुलाते हैं और उनकी बातचीत से ऐसा लगता है कि उनकी दोस्ती बहुत पुरानी है। जुनेजा एक क्लेवर आदमी है दोस्तों। सावित्री उसे अनरिलायबल और चीटर समझती है। वो महेंद्रनाथ के साथ मिलकर प्रेस पर और फैक्ट्री पर इन्वेस्ट करता है। महेंद्रनाथ को लॉस हो जाता है और जुनेजा फ़ायदा कमा जाता है। इसके बाद नंबर आता है अशोक का। अशोक तेईस साल का नवयुवक है। उसने अपनी पढ़ाई छोड़ दी है और एयर फ्रिज में जो उसकी जॉब लगाई गई थी, उसको भी छोड़कर आ गया है। वो निठल्ला रहता है, घर पर खाली बैठा रहता है और अपनी दाढ़ी भी नहीं बनाता। शेविंग ना करने का रीजन पूछने पर वो कहता है कि वो फ्रेंच कट रखने जा रहा है। अशोक सिंघानिया को बिल्कुल पसंद नहीं करता है और वो उसकी सोर्स से लगने वाली जॉब को भी नहीं करना चाहता। अशोक को उसकी छोटी बहन किन्नी शोकी कहकर बुलाती है दोस्तों। Next character is Binni. Binni 20 साल से भी कम उम्र की महेंद्रनाथ और सावित्री की बड़ी बेटी है। उसने मनोज के साथ भागकर शादी कर ली थी, लेकिन अब उसके मनोज से झगड़े होते रहते हैं। मनोज उसे अननेचुरल कहकर बुलाता है और इसका दोष वो सावित्री की फैमिली पर डालता है। बिन्नी भी मनोज को पसंद नहीं करती, वो हमेशा उसकी इच्छा के विरुद्ध ही काम करती है। वो अपने लंबे बाल कटवा लेती है क्योंकि लंबे बाल मनोज को पसंद थे। मनोज को हर्ट करने के लिए ही वो वर्तमान में जॉब तलाश रही है, क्योंकि मनोज नहीं चाहता कि उसकी पत्नी जॉब करे। थोड़े थोड़े दिनों बाद वो मनोज से लड़कर मायके लौट आती है और महेंद्र नाथ और सावित्री पर बोझ बनकर रहती हैं। किन्नी घर की छोटी लड़की है 12 या 13 साल उसकी उम्र है और हाई स्कूल में पढ़ रही है। इस घर में उसे ना तो अफेक्शन मिलता है और ना ही केयर। स्कूल से घर लौटने पर उसे कोई भी नहीं मिलता तो वो सुरेखा की बेटी के साथ चली जाती है और सुरेखा की बेटी के साथ वो अक्सर लव अफेयर्स और सेक्स के मुद्दों पर बात करती है। सुरेखा किन्नी पर ब्लेम लगाती है कि वो उसकी बेटी को बिगाड़ रही है। With this I end today's class. I hope class समझ आई होगी। अगली क्लास में हम इस सुंदर से नाटक की समरी को डिस्कस करेंगे दोस्तों।